स्वागत है एक बार फिर आप सभी विद्यार्थियों का हमारे YouTube चैनल economics prime पर। विद्यार्थियों, आज इस वीडियो लेक्चर्स के माध्यम से हम लोग चैप्टर नंबर वन यानी कि व्यष्टि अर्थशास्त्र का पहला अध्याय देखेंगे, जिसमें हम लोग पहले तीन लेक्चर्स जो हैं देख चुके हैं। यदि आप जो है पहली बार विजिट कर रहे हैं, इस वीडियो लेक्चर्स को देख रहे हैं, तो जाकर के उन सभी वीडियो को भी देख लीजिए। प्ले लिस्ट का लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ पर सारी वीडियो आपको एक साथ मिल जाएगा, ठीक है ना। आज जो इस वीडियो में रेगुलर हमारे व्यूअर हैं या फिर रेगुलर स्टूडेंट्स हैं, उनको मैं बता दूं कि पिछला जो वीडियो मैंने अपडेट किया था, आपने देखा भी, जो पिछली वीडियो हमने अपडेट किया है और पार्ट थ्री कह सकते हैं, तो उसमें इतने महत्वपूर्ण प्रश्न को हमने शामिल किया था कि ज़्यादातर जो आपके प्रश्न होंगे झारखंड बारहवीं बोर्ड में, वो उसी वीडियो लेक्चर्स के जरिए होगा, यानी कि उसी वीडियो लेक्चर्स के माध्यम से ही आप समझ सकते हैं सारे कंसेप्ट को, जो कि आपको ज़्यादातर प्रश्न वहाँ से पूछे जा सकते हैं। वीडियो थोड़ी सी लंबी बन चुकी थी, लेकिन तैंतालीस, चौवालीस, पैंतालीस मिनट का लगभग है, आप जा कर के देख लीजिएगा। और लेकिन उसमें कंटेंट और कंसेप्ट एकदम भरमार पड़े हुए हैं, ठीक है। आज उसी प्रकार से हम लोग प्रश्न संख्या इकतीस से लेकर के प्रश्न संख्या चालीस तक के सही प्रश्नों के जवाब के बारे में जानेंगे कि इन प्रश्नों का सही जवाब क्या होगा, और साथ-साथ में हम लोग explanation भी देखेंगे। explanation जानना इसलिए ज़रूरी है, व्याख्यान थोड़ा सा जानना इसलिए ज़रूरी है ताकि यदि प्रश्न को घुमाया फिरा भी, भी जाता है या फिर ऑप्शन जो है इधर उधर भी किए जाते हैं, तब भी आप उनका सही और सटीक जवाब दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली मेरा मकसद सिर्फ ये रहता है कि आपको मैं कंसेप्ट दे दूँ, सवाल देना मेरा मकसद नहीं है। सिर्फ आपको क्या देना मकसद है मेरा कि कंसेप्ट दे दें आपको, ताकि आप पूरे जो है मेहनत के साथ आप अभी तैयारी कर रहे हैं और इस वक्त आपके पास समय कम है, ठीक है ना। तो उसी हिसाब से हम लोग काम करेंगे। चलिए प्रश्न संख्या इकतीस पर जाते हैं। देखिए क्या बोल रहा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषता है, ठीक है। भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में आपको पता है, आप तो भारतीय हैं, अब अपनी अर्थव्यवस्था के बारे में जानना चाहिए आपको, ठीक है ना। तो यहाँ पर सबसे पहले आप जान लीजिए कि यदि हम अर्थव्यवस्था, अपनी अर्थव्यवस्था के बारे में बात करें, अपने देश के बारे में बात करें, नियमन और नियंत्रण के आधार पर हमारी अर्थव्यवस्था जो है वो एक पूंजीवादी अर्थव्यवस्था नहीं है, ना ही समाजवादी अर्थव्यवस्था है, बल्कि क्या है, एक मिश्रित अर्थव्यवस्था है, ठीक है। क्या है, भारतीय अर्थव्यवस्था एक मिश्रित अर्थव्यवस्था है। किस आधार पर? नियमन और नियंत्रण के आधार पर, यानी कि मैनेजमेंट और कंट्रोल के बेसिस पर, ठीक है। अब यहाँ पर यह भी समझ लीजिए कि मिश्रित अर्थव्यवस्था का मतलब क्या हो जाता है कि वह क्षेत्र या फिर वह अर्थव्यवस्था जहाँ पर पूंजीवादी और समाजवादी दोनों तरह की विशेषताएं साथ-साथ में पाई जाती हैं। पूंजीवादी में क्या होता है कि वहाँ पर लोग जो हैं वो पूर्ण रूप से आर्थिक रूप से कह सकते हैं स्वतंत्र होते हैं, यानी कि इकोनॉमिक फ्रीडम होती है उनको, इसलिए जिस भी प्रकार से वो चाहें संसाधनों का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन समाजवादी अर्थव्यवस्था क्या है? समाजवादी अर्थव्यवस्था का मतलब है एक ऐसा क्षेत्र या फिर ऐसी अर्थव्यवस्था जहां पर उत्पादन के सभी साधनों पर नियंत्रण सरकार का होता है, ठीक है, समझ गए होंगे। यानी कि पूरी जो कह सकते हैं कि संसाधन है हमारी, वो पूरा का पूरा संसाधन जो है लोगों के वेलफेयर के लिए यूज किया जाता है, लोगों के कल्याण के लिए, लोगों की भलाई के लिए प्रयोग किया जाता है। समझ में आ गया होगा। यानी कि ये भी हम कह सकते हैं कि जो समाजवादी अर्थव्यवस्था है वो एक केंद्रीकृत अर्थव्यवस्था होती है, यानी कि सेंट्रल प्लान्ड इकोनॉमी होती है, केंद्रीय नियोजन अर्थव्यवस्था होती है, ठीक है ना। यानी कि सरकार वहाँ पर जो है अलग-अलग तरह की नीतियाँ और कार्यक्रम लेकर के आती है। तो भारतीय अर्थव्यवस्था जो है इन दोनों स्वरूपों का मिश्रित है, यानी कि मिक्स्ड है दोनों ही, ठीक है ना। इसी वजह से हम कहते हैं कि भारतीय अर्थव्यवस्था जो है वो नियमन और नियंत्रण के आधार पर एक मिश्रित अर्थव्यवस्था है। लेकिन यदि हम लोग विकास के आधार पर बात करें तो हमारा देश जो है वो अल्प विकसित के कैटेगरी में शामिल हो जाता है। किसमें? अल्प विकसित देशों की कैटेगरी में शामिल होता है, जिसको हम लोग लेस डेवलप्ड कंट्री भी कहते हैं। यानी कि भारतीय अर्थव्यवस्था एक क्या है, विकासशील अर्थव्यवस्था है, इस प्रकार से भी हम लोग कह सकते हैं, ठीक है ना। अब समझिए, यदि हम बात करें कि क्या भारतीय अर्थव्यवस्था जो है वो खुली अर्थव्यवस्था है या फिर बंद अर्थव्यवस्था है, तो भारतीय अर्थव्यवस्था देखिए खुली अर्थव्यवस्था है, क्योंकि इसका संबंध जो है अन्य देशों के साथ भी स्थापित है। अन्य देशों के साथ हमारा देश जो है वो आयात निर्यात का काम जो है करता है, ठीक है ना। तो यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई होगी। अब चलते हैं जो प्रश्न क्या इकतीस में पूछ रहा है उसका जवाब हम लोग ढूंढते हैं। क्या बोल रहा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषता है। भारतीय अर्थव्यवस्था देखिए यहाँ पर जो लोग हैं वो ज़्यादातर कृषि पर निर्भर हैं। ऐसा कहा जाए कि जहाँ पर कृषि पर ज़्यादा लोग निर्भर होते हैं वहाँ पर हम लोग ऐसा नहीं कह सकते कि पूरा का पूरा जो देश है वो कृषि प्रधानता वाला है। समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर हम कह रहे हैं ये कि भारतीय अर्थव्यवस्था क्या है, एक कृषि प्रधानता वाला देश है, ठीक है। दूसरा चीज़ देखिए, चूँकि यहाँ पर ज़्यादातर लोग कृषि पर निर्भर हैं, यानी कि कृषि तो खुद जो है वो किस पर निर्भर रहती है, प्रकृति पर, जो कि एक अनिश्चित घटना होती है, कह सकते हैं। बारिश कब कम होगा, कब ज़्यादा होगा, कहा नहीं जा सकता, कब मौसम ठीक रहेगा, कब गड़बड़ होगा, कहा नहीं जा सकता। इसीलिए जो है भारतीय अर्थव्यवस्था जो है ना, यहाँ पर जो कृषि क्षेत्र है उसको मानसून का जुआ कहा जाता है, ठीक है। यानी कि मानसून अच्छा हुआ तो फसल अच्छी होगी, मानसून अच्छा नहीं हुआ तो फसल भी ठीक नहीं होगी। और इसी वजह से चूँकि यहाँ पर लोग जो हैं वो ज़्यादातर कृषि क्षेत्र में जुड़े हुए हैं, और इसी आधार पर यदि हम लोग बात करें तो कृषि क्षेत्र में आपको पता है कि छिपी हुई बेरोजगारी पाई जाती है।
और यहाँ पर इसी वजह से हम कह सकते हैं कि बृहद बेरोजगारी है, व्यापक मात्रा में बेरोजगारी है, ज़्यादा बेरोजगारी है, ठीक है। यानी कि ज़्यादातर लोग बेरोजगार हैं, काम पर लगे हुए नहीं दिखते हैं। काम पर लगे हुए दिख भी रहे हैं तो वहाँ पर कह सकते हैं कि छिपी हुई बेरोजगारी पाई जा रही है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, छिपी हुई बेरोजगारी का मतलब क्या होता है, जहाँ पर आवश्यकता से अधिक लोग लगे हुए होते हैं काम पर। अब बी ऑप्शन पर ध्यान दीजिएगा, क्या बोल रहा है, न्यून प्रति व्यक्ति आय। ये प्रति व्यक्ति आय क्या होता है, जो हमारा कुल जीडीपी है या फिर कुल राष्ट्रीय आय है उसको देश की कुल जनसंख्या से भाग दिया जाता है तो प्रति व्यक्ति आय निकलता है। अब आपको पता है कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत जो है वो दूसरे नंबर पर आता है चीन के बाद, है ना। चीन जो है इस नंबर पर पहली बार आता है, लेकिन भारतीय अर्थव्यवस्था जो है या फिर भारत जो है वो जनसंख्या के मामले में दूसरे स्थान पर है। और इसी वजह से चूंकि यहाँ पर राष्ट्रीय आय कम है, किस हिसाब से कह सकते हैं, चूंकि प्रति व्यक्ति आय के हिसाब से, ठीक है ना। इस प्रकार से हम लोग ये नहीं कह सकते कि प्रति व्यक्ति आय जो है वहाँ पर भारतीय अर्थव्यवस्था में क्या है, निम्न स्तर है, ठीक है। समझ में आ गया होगा। तो ऑप्शन के अनुसार बिल्कुल हमारा सही जवाब कौन सा होगा, डी होगा, इनमें से सभी। आपको जवाब पहले भी पता चल गया है, लेकिन समझने की ज़रूरत है कि यहाँ पर कंसेप्ट क्या कहता है। ध्यान दीजिए, सारी विशेषताओं को हमने नोट कर रखा है और ये मुझे जो है, मुझे स्पेशली कह सकता हूँ कि ये प्रश्न बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपकी जानकारी के लिए भी और आपके एग्जामिनेशन के दृष्टि से भी, ठीक है ना। यदि आप एक भारतीय हैं तो आपको इन सारी चीज़ों की जानकारी होनी ही चाहिए। पहला तो समझ में आ गया है कि कृषि प्रधानता वाला देश है। दूसरा भी मैंने बता दिया कि कम प्रति व्यक्ति आय है या फिर न्यून प्रति व्यक्ति आय है, ठीक है। तीसरा भी बात मैंने बता दिया कि बृहद बेरोजगारी है, लोग बहुत ज़्यादा बेरोजगार हैं यहाँ पर। अगर कोई काम में लगा हुआ भी दिख रहा है और उसकी इफिशियंसी के अनुसार, उसकी कार्यकुशलता के अनुसार यदि उसको काम नहीं मिल पा रहा है तब भी तो वो बेरोजगार ही है ना, समझ गए होंगे, ठीक है ना। बेरोजगारी के बहुत सारे स्वरूप हैं, जब हम इंडियन इकोनॉमी करवाएंगे आपको तो वहाँ पर डिटेल में बताएंगे, ठीक है। चौथा ऑप्शन देखिए, अधिक आर्थिक विषमता, जो कि आपको पता है एक तरफ कहाँ अंबानी भाई यानी कि अंबानी परिवार कहीं देख लीजिए, और दूसरी तरफ आप अपने बारे में सोचिए, कहाँ उनकी आय कितनी अधिक और हमारी इनकम कहाँ बहुत कम। तो यहाँ पर कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा जो है वो आर्थिक विषमता है। धन और संपत्ति से लेकर के जो है चीज़ें जो है बहुत डिफ्रेंशिएट है कह सकते हैं। एक तरफ अमीर जो है यहाँ पर और भी अमीर होते जा रहा है और गरीब यहाँ पर और भी गरीब होते जा रहा है। इस प्रकार से कह सकते हैं हम लोग कि भारतीय अर्थव्यवस्था में अधिक आर्थिक विषमता है, ठीक है ना। अगला ध्यान दीजिए क्या बोल रहा है, पूंजी निर्माण की निम्न दर। अब आपको पता है कि पूंजी जो है यानी कि पैसा जो है वो खुद पैसा जनरेट करता है, तो यहाँ पर तो प्रति व्यक्ति आय ही कम हो गया तो पूंजी निर्माण की दर भी क्या होगी, कम होगी। समझ में आ गया होगा। चलिए प्रश्न संख्या ये देखिए, छठे छठे अब देखिए कि क्या बोल रहा है कि यहाँ पर बात कर रहे हैं साक्षरता का कम होना।
अब देखिए जो हमारा एजुकेशन है, मतलब कि शिक्षा कह सकते हैं कि जो हमारा है वो पूरा का पूरा हमारे आय पर निर्भर है। लेकिन चूँकि आपको ये भी पता है कि सरकार जो है यहाँ पर नियमन और नियंत्रण करती है, चूँकि यहाँ पर मिश्रित अर्थव्यवस्था है और यहाँ इसी वजह से लोग जो हैं वो ज़्यादातर कह सकते हैं कि सरकारी विद्यालय पर निर्भर हैं, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर के लोगों का प्रति व्यक्ति आय ही कम है, तो यहाँ पर जो है प्राइवेट स्कूल में ज़्यादातर बच्चों को भेजा नहीं जा सकता। और इसी वजह से जो है कह सकते हैं कि इन सारी चीज़ों का इम्पैक्ट एक नया निकल करके ये आता है कि यहाँ पर साक्षरता का दर जो है वो बहुत कम है, ठीक है। हालांकि कुछ कुछ राज्यों में इसका बहुत अच्छा प्रभाव देखने को मिलता है, ठीक है ना। अब देखिए सेवन पॉइंट पर देखिए क्या बोल रहे हैं, राजनीतिक अस्थिरता। इसका क्या मतलब है, सरकार जो है कभी बनती है कभी बिगड़ती है, यानी कि सरकार जो है वो एक जैसा स्थिर नहीं रह पाती, ठीक है ना। तो यहाँ पर कहेंगे कि राजनीतिक अस्थिरता भी बहुत ज़्यादा है। दूसरी सबसे बड़ी बात जो पॉइंट संख्या एट में हमने बात किया है कि यहाँ पर धार्मिक कट्टरता भी बहुत ज़्यादा है। लोग हिंदू मुस्लिम करके बहुत ज़्यादा झगड़े लग जाते हैं, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें जो है वो विशेषताएं हैं किसकी, भारतीय अर्थव्यवस्था की। और नौवें पॉइंट पर ध्यान दीजिएगा क्या बोल रहे हैं, रूढ़िवादिता। इसका मतलब होता है पुराने विचार के लोग। आपको पता है कि कृषि क्षेत्र में अगर हम लोग ध्यान दें तो बहुत अच्छा हम लोग विकास कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या है, हम लोग जो हैं नई नई तकनीक मार्केट में आ चुका है, लेकिन हम लोग क्या कह रहे हैं, पुरानी तकनीकों का ही इस्तेमाल करते जा रहे हैं। जो हमारे घर में पहले से धान बीज ये सब रखा हुआ है उसी का प्रयोग करते हैं। हम लोग कुछ नई तकनीक जो आया मार्केट में उसका प्रयोग करना ही नहीं जानते या फिर उसका प्रयोग करना ही नहीं चाहते हैं। और एक कारण भी है कि हमारा प्रति व्यक्ति आय ही कम है, ठीक है ना। तो इस वजह से हम नई तकनीकों को जो है पैसे से खरीद करके तो नहीं लाते, लेकिन सरकार से तो मदद ले सकते हैं। इसके लिए सरकार कई तरह की योजनाएं भी बनाती है, लेकिन लोग यहाँ पर क्या है, पुरानी विचारधारा के लोग हैं और इसी वजह से यहाँ पर कह सकते हैं कि रूढ़िवादिता भी एक प्रमुख विशेषता है। ये समझ में आ गया होगा। चलिए अगले प्रश्न पे, ठीक है। सारी चीज़ों को डिटेल में समझने से क्या होता है कि कोई भी प्रश्न आपका छूटेगा नहीं, ठीक है। ध्यान दीजिएगा क्या बात कर रहे हैं कि अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्याएं कौन सी है। अब किसी अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्या की गिनती तो की नहीं जा सकती, लेकिन मैं जो है स्पष्ट रूप से ऑप्शन में जो दिया हुआ है उसके अनुसार मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। ये प्रश्न जो है 2012, 14, 16, 18 में पूछा गया, यानी कि लगातार दो सालों के अंतराल में पूछा गया है, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, सबसे पहला ऑप्शन ए में क्या बोल रहा है कि साधनों का आवंटन। इसका मतलब ये हुआ कि वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन के लिए विभिन्न तरह के जो उत्पादन के साधन हैं या फिर जो संसाधन हैं उनका जो है वहाँ पर किस प्रकार से इस्तेमाल किया जाएगा।
मान लीजिए कि आप एक कोई चेयर बनाना चाहते हैं, क्या बनाना चाहते हैं, कुर्सी बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको क्या चाहिए, लकड़ी चाहिए, है ना। तो क्या हो गया, संसाधन, यानी कि कितनी लकड़ी की वहाँ पर ज़रूरत होगी, आवंटन कितना करना होगा, समझ में आ गया होगा। तो साधनों का आवंटन का मतलब समझ में आ गया है। तो इसकी भी प्रॉब्लम होती है कि हर एक अर्थव्यवस्था में, ऐसा नहीं कि सिर्फ भारतीय अर्थव्यवस्था में, हर एक तरह की अर्थव्यवस्था में जो है इस तरह की समस्या उत्पन्न होती ही है, जिसको हम लोग एक शब्द में कह रहे हैं केंद्रीय समस्या। ठीक है, ऑप्शन बी पर ध्यान दीजिएगा, क्या बोल रहा है, साधनों का कुशलतम उपयोग। इसका मतलब क्या हुआ, मान लीजिए कि हमें एक चेयर ही बनाना है, अब वहाँ पर लकड़ी को हम जो है बहुत ज़्यादा छील छील करके बर्बाद कर रहे हैं, या फिर कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा वेस्ट मटेरियल निकाल रहे हैं, और फाइनल प्रोडक्ट के रूप में हमारा वस्तु तो तैयार हो रहा है, लेकिन जो वेस्ट मटेरियल बहुत ज़्यादा जा रहा है, इसका मतलब हुआ कि हमने संसाधन का कुशल प्रयोग नहीं किया। यदि वेस्ट मटेरियल बहुत कम जाता है और हमारा प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है, तब हम लोग क्या कहते हैं कि साधनों का कुशलतम प्रयोग हुआ है, ऑप्टिमम यूज हुआ है। ठीक, अब चलिए अगले प्रश्न पे, अगले ऑप्शन पे ध्यान दीजिए, क्या बोल रहा है, आर्थिक विकास। ये तो हर एक देश की समस्या रही है और आगे आने वाले सालों में भी, आगे आने वाले कालों में भी, या आगे आने वाले टाइम में भी ये चीज़ बना रहेगा। हर एक देश यही चाहते हैं कि वो अपनी मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा कर ले। आर्थिक विकास एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें क्या होता है, देश के अंदर उपलब्ध संसाधनों का समुचित विदोहन किया जाता है, समुचित प्रयोग किया जाता है, जिसके माध्यम से किसी देश की राष्ट्रीय आय में दीर्घकालिक वृद्धि होती है। क्या होती है, लंबे समय तक बढ़ोतरी होती रहती है। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक साल जो है उसके देश की जीडीपी बढ़ गया या फिर एक साल जो है उसका जो है जीएनपी बढ़ गया, ऐसा नहीं, लगातार जो है क्रमिक रूप से जो है वृद्धि होना ही चाहिए। ठीक है, समझ में आ गया होगा। तो इसी प्रकार से आप समझ सकते हैं कि केंद्रीय समस्याएं किस प्रकार की होती है और किस प्रकार का उसका स्वरूप होता है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे हम लोग जाते हैं। प्रश्न संख्या देखिएगा तैंतीस पर क्या बोल रहा है कि वह वक्र जो आर्थिक समस्या को दर्शाता है। इसके लिए जो है अगले प्रश्न पर आपको जाना होगा। आर्थिक समस्या को दिखलाने वाले वक्र को हम सीधा बता देते हैं आपको कि उत्पादन संभावना वक्र कहा जाता है। चूँकि ये जो प्रश्न है ये दो हज़ार देखिए चौदह में भी पूछा है, यानी कि उन्नीस में भी पूछा है, यानी कि पाँच सालों के अंतराल में पूछा गया है। और मेरा मानना है कि ऐसे जो प्रश्न होते हैं वो बहुत अच्छे प्रश्न होते हैं और कंसेप्ट भरे पड़े होते हैं इसमें। चलिए खैर कोई बात नहीं, अगले प्रश्न में हम आपको जो है डीपली इस बात की जानकारी दे देंगे, ठीक है ना। चलिए आप यहाँ पे एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं चाहे तो। उत्पादन संभावना वक्र क्या होता है इसके बारे में भी आपको हम बता देंगे, ठीक है ना। एक्सप्लेनेशन आप देख लीजिए, चाहे तो स्क्रीनशॉट भी आप कर सकते हैं। वह वक्र जो आर्थिक समस्या को दर्शाता है उसको क्या कहते हैं हम लोग भाई, उत्पादन संभावना वक्र कहते हैं। ये तो मैंने आपको बता दिया, यही एक्सप्लेनेशन में दिया हुआ है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये हमने जो है आपको यहाँ से समझाने की कोशिश कर रहे हैं। ध्यान दीजिएगा क्या बोल रहे हैं कि एक ऐसा जो वक्र है जो क्या दिखाता है, दो वस्तुओं के विभिन्न संयोगों और संभावनाओं को दिलाता है। अब संयोग का मतलब क्या हुआ, मान लीजिए कोई दो वस्तु है, एक है कपड़ा और दूसरा है जूता। मान लीजिए दो जोड़े हम क्या चाहते हैं, जूते तैयार करें।
और साथ-साथ में हम ये भी चाहते हैं कि देश के अंदर जो है कपड़ा भी उत्पादन हो, ठीक है ना। तो कितने कप, कितने मीटर कपड़े हो, उत्पादन होंगे और कितने जूते उत्पादन होंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये जो दो अलग-अलग वस्तुओं की बात कर रहा है, ये दो अलग-अलग कॉम्बिनेशन बनाने की जो बात हो रही है, इसी को हम लोग कहते हैं कि यह एक ऐसा वक्र है जो दो वस्तुओं के अलग-अलग यानी कि विभिन्न विभिन्न संयोगों को दिखलाता है। जिन वस्तुओं को जो है उत्पादन कैसे किया जा सकता, उसके लिए बोलता है कि संसाधन हमारा दिया हुआ होता है। यानी कि परिभाषा हम लोग ऐसे कह सकते हैं कि एक ऐसा वक्र जो दो वस्तुओं के विभिन्न संयोगों और संभावनाओं को दिखलाती है, जिन जिसे दी हुई तकनीक और संसाधनों के माध्यम से उत्पादन किया जा सकता है। ये है उत्पादन संभावना वक्र की परिभाषा। अब चाहें तो रिपीट करके सुन लीजिएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिएगा वाई एक्सिस पर हमने जो है एरो को यहाँ पर टच करवाया है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पर मैक्सिमम अमाउंट यानी कि मैक्सिमम क्वांटिटी प्रोडक्शन हो रहा है किसका, वाई गुड्स का। लेकिन इसी समय एक्स वस्तु का उत्पादन क्या है, जीरो है, शून्य है। इसका ये मतलब हुआ कि हम संसाधनों का अगर कुशल प्रयोग कर रहे हैं और सिर्फ और सिर्फ उन संसाधनों को हम वाई एक्सिस पर जो है लगा दिए हैं, यानी कि वाई वस्तु के उत्पादन में लगा दिए हैं, तो वाई का कितना मैक्सिमम प्रोडक्शन हो रहा होता है, इसी चीज़ को इंडिकेट ये करता है। समझ में आ गया? यानी कि वाई एच पर छूने का क्या मतलब है कि वाई एच पर छूने का मतलब है कि वहाँ पर वाई वस्तु का उत्पादन अधिकतम हो रहा है, जबकि वहाँ पर एक्स वस्तु का उत्पादन जीरो है। यानी कि सिर्फ संसाधनों का जो प्रयोग है वो एक्स वस्तु के उत्पादन में किया जा रहा है। इसी प्रकार से अब जाते हैं अगर एक्स एक्सिस पर, तो यहाँ पर आपको ये भी स्पष्ट कर लेना है कि एक्स एक्सिस पर पीपीसी टच करने का क्या मतलब है। तो इसका ये मतलब हुआ कि एक्स एक्स अक्ष पर जब टच करें तो मैक्सिमम प्रोडक्शन हो रहा है किसका, एक्स वस्तु का, और उसी समय वाई वस्तु का कुछ भी प्रोडक्शन नहीं हो रहा, कुछ भी उत्पादन नहीं हो रहा है। तो ये तो आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर सवाल ये भी होता है कई बार कि उत्पादन संभावना वक्र मूल बिंदु की ओर अवनतोदर क्यों होती है। तो इसके लिए हम एक अलग सी वीडियो लेक्चर्स तैयार कर देंगे, वहाँ पर हम आपको डीपली जो है चीज़ों को बता देंगे। लेकिन यहाँ पर आप समझ लीजिए क्या बोल रहा है कि उत्पादन संभावना वक्र जो है वो मूल बिंदु की ओर क्या होता है, अवनतोदर होता है, या फिर कह सकते हैं कनकेव होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक नियम लागू हो जाता है जिसको हम लोग कहते हैं सीमांत अवसर लागत। तो वृद्धि नियम लागू हो जाता है इसमें, यानी कि सीमांत अवसर लागत का वृद्धि नियम यदि लागू होता है तो इसी कारण से उत्पादन संभावना वक्र बिंदु की ओर अवनतोदर होती है, ओरिजिन की तरफ क्या क्या होता है, ये कनकेव हो जाता है। ठीक है, जैसा कि आपको डायग्राम दिख रहा है। चलिए अगले प्रश्न पे जाते हैं। अगले प्रश्न में क्या बोल रहा है कि उत्पादन संभावना वक्र क्या दर्शाता है। अभी आपने देखा कि उत्पादन संभावना वक्र क्या है, एक दी हुई संसाधनों के माध्यम से। संसाधन तो बढ़ाए नहीं जा सकते भाई, संसाधन जो हमारे देश में उपलब्ध हैं उन संसाधनों का पूरा का पूरा प्रयोग किया जाता है।
एफिशिएंट वे में प्रयोग किया जाता है, मतलब कि उन संसाधनों की मात्रा में किसी भी प्रकार का कोई भी परिवर्तन नहीं किया जा सकता। अब जरा सा ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन पर क्या बोला कि उत्पादन संभावना वक्र क्या दर्शाता है। क्वेश्चन में तो ये पूछा, ऑप्शन में क्या बोल रहा है कि कुल उत्पादन को नहीं, कुल उत्पादन को कभी भी जो है ये नहीं दिखलाता है, ठीक है। सीमित साधनों को, जी बिल्कुल, सीमित साधन से ही जो है हम क्या कर रहे हैं, दो अलग-अलग वस्तुओं का उत्पादन अलग-अलग मात्रा में कर रहे हैं, और इसी चीज़ को दिखाता है पीपीसी, यानी कि उत्पादन संभावना वक्र जो है वो सीमित साधनों को दिखलाता है, सीमित साधनों को दर्शाता है, ठीक है। आगे कुछ देखने की जरूरत है ही नहीं, ठीक है ना। चलिए अब चाहें तो अगले प्रश्न पर जाइए और विजिट कीजिएगा इस चीज़ को, देखिएगा 2017 में ये प्रश्न पूछा हुआ है। और यहाँ पे प्रश्न में क्या बोल रहा है कि उत्पादन संभावना वक्र का ढाल गिरता है। अब गिरने का मतलब ही होता है कि कोई भी चीज़ ऊपर से नीचे की ओर गिरती है। कोई भी चीज़ आपने आज तक देखा है जो नीचे से ऊपर गिरा हो? नहीं, गिरने का मतलब ही होता है ऊपर से नीचे। तो जहाँ भी कहीं ऑप्शन होगा ऊपर से नीचे, इसका मतलब वो ऑप्शन तो होगा ही नहीं आंसर, ठीक है ना। चलिए अब यहाँ पर ऑप्शन पे ध्यान दीजिएगा क्या बोल रहा है कि उत्पादन संभावना वक्र जो है वो उसका ढाल कैसे गिरता है, बाएँ से दाएँ। जी बिल्कुल, जवाब तो हमारा यही सही होगा, दिखाएंगे कैसे, चलिए एक्सप्लेनेशन आपको हम दिखाते हैं क्या बोल रहा है। ध्यान दीजिए, यहाँ पर बोला कि उत्पादन संभावना वक्र का जो ढाल है वो गिरता है। कैसे गिरता है? क्या ऊपर से नीचे की ओर गिरता है? गिरने का मतलब ही होता है ऊपर से नीचे भाई, तो उसका तो जवाब बिल्कुल नहीं होगा। नीचे से ऊपर भी नहीं जा रहा है, कहाँ जा रहा है भाई? तो बाएं से दाएं की ओर आ रहा है। अब देखिए डायग्राम में कैसे बोल रहे हैं, बाएं से दाएं की ओर आ रहा है, ठीक है ना। इस पर एक अलग सी लेक्चर्स हम तैयार करेंगे तो आपको जो है अच्छे से बता देंगे, ठीक है। चलिए अब चाहे तो इसका डेफिनेशन वगैरह जो है, इसके लिए लिंक जो हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ से विजिट कर सकते हैं, सीधा वो क्रोम पर खुलेगा, ठीक है ना। वहाँ पर सारा का सारा एक्सप्लेनेशन भी मिल जाएगा आपको और एजम्पशंस वगैरह भी हमने वहाँ पर डाल दिया है। अब यहाँ पर चौंतीसवें प्रश्न पर आपको समझ में आ गया होगा कि चौंतीसवें प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सीमित साधनों को दर्शाता है। जो उत्पादन संभावना वक्र है यानी कि पीपीसी जो वक्र है वो क्या दर्शाता है, सीमित साधनों को दर्शाता है, ठीक है। अब यहाँ पर यह भी प्रश्न हमने पैंतीस पर भी ध्यान दिया था कि उत्पादन संभावना वक्र का ढाल जो है वो बाएं से दाएं की ओर गिरता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन हमारा ये यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। चलिए अगले प्रश्न भी जाते हैं। देखिए हमने नोट भी कर दिया यहाँ पर, अब चाहें तो इसको जो है स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न में जाते हैं। प्रश्न संख्या छत्तीस पर क्या बोल रहा है कि सर्वोत्तम विकल्प त्यागने की लागत को कहा जाता है। तो सर्वोत्तम विकल्प त्यागने की लागत को हम लोग क्या कहते हैं भाई, अवसर लागत कहते हैं। ये तो डेफिनेशन ही है अवसर लागत का, ठीक है ना। अब इसको चाहे तो नोट कर सकते हैं और ये बहुत जो है कह सकते हैं कि क्रूशियल क्वेश्चन है, एकदम बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
अब जाते हैं प्रश्न संख्या सैंतीस पर। क्या बोला कि अवसर लागत के सिद्धांत का प्रतिपादन जो है वो किसने किया है? तो अवसर लागत के सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले का नाम है प्रोफेसर डी एल ग्रीन। किसने प्रतिपादित किया है? डी एल ग्रीन ने। ये अवसर लागत होता क्या है, इस पर भी हम एक अलग, अलग से वीडियो लेक्चर्स तैयार कर देंगे। आप चाहें तो डेफिनेशन वगैरह जो है उन सारी चीज़ों को ढूंढ सकते हैं। उसके लिए लिंक हमने अपने ब्लॉग का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। सीधा क्रोम पर खुलेगा क्लिक करने के बाद, ठीक है ना। ये जो डी एल ग्रीन है ये एक जर्मन अर्थशास्त्री थे, ध्यान रखिएगा, जर्मन अर्थशास्त्री थे। और इन्होंने जो अवसर लागत के सिद्धांत को दिया, इसका प्रयोग बाद में जो है वो प्रोफेसर हेबरलर वगैरह जो हुए, उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के क्षेत्र में भी इस चीज़ का प्रयोग किया है। यानी कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कह सकते हैं एक तरह से, ठीक है ना। आप चाहें तो इन सारी चीज़ों को नोट कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। देख लीजिए एक्सप्लेनेशन हमने दे दिया है कि प्रोफेसर डी एल ग्रीन ने अवसर लागत के सिद्धांत को प्रतिपादित किया था और बाद में प्रोफेसर हेबरलर ने इसी धारणा को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के क्षेत्र में प्रयोग किया था, ठीक है। चलिए प्रश्न संख्या अड़तीस पर जाते हैं और ये देखिए प्रश्न पूछा हुआ है 2020 में, यानी कि पिछले साल ही ये प्रश्न पूछा हुआ है। क्या बोल रहा है कि अवसर लागत का वैकल्पिक नाम क्या है, ठीक है ना। अवसर लागत का वैकल्पिक नाम है क्या है भाई? तो उसका नाम है आर्थिक लागत, ठीक है। क्या बोल रहे हैं हम? आर्थिक लागत, ठीक है। और इसका अन्य भी नाम हम आपको बता देते हैं, चार पांच नाम है इसका, जो कि आपको जान लेना चाहिए, ठीक है ना, समझ लेना चाहिए। तो आर्थिक लागत का अन्य नाम आप देख लीजिए, नीचे हमने लिख दिया है। सबसे पहले हमने लिखा है हस्तांतरण लागत। इसका मतलब ये होता है, समझिए अवसर लागत को हम आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। मान लीजिए कि कहीं आपको एक जगह नौकरी मिल रहा है पाँच हज़ार रुपये का, जो कि प्रति मंथ आपको पाँच हज़ार रुपये देगी, लेकिन वहीं पर आपके सामने एक नया अवसर आ रहा है, जो कंपनी ये बात कर रही है कि हमारे यहाँ पर आपको वही काम करना होगा, ठीक है ना, काम का अंदाज़ थोड़ा अलग होगा हो सकता है, लेकिन काम वही आपको करना है, काम उतना ही करना है जितना कि आप अभी कर रहे हैं, लेकिन हम हमारी कंपनी में आपको पाँच हज़ार नहीं बल्कि सत्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार ऐसे कुछ पैसे ज़्यादा देंगे। यानी कि कहने का मतलब ये है कि पुराना जगह पर जहाँ पर आप काम कर रहे थे वहाँ पर आपको पाँच हज़ार सैलरी मिल रहा है, लेकिन नई जगह पर आपको काम कितना मिल रहा है, पंद्रह से बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार ऐसे कुछ मिल रहा है। तो जहाँ पर आपको पैसे ज़्यादा मिलेंगे काम के बदले, आप वहाँ पर जाना चाहेंगे। इसके लिए क्या करना होगा, जो पुराने जगह पे आप काम कर रहे थे उसको छोड़ना पड़ेगा। तो हम ये कहें कि बीस हज़ार की नौकरी के लिए या फिर पंद्रह हज़ार की नौकरी के लिए आप कितने हज़ार की नौकरी छोड़ रहे हैं, पाँच हज़ार की नौकरी छोड़ दे रहे हैं। तो पाँच हज़ार जो हो गया वही आपका हो गया हस्तांतरण लागत या फिर हस्तांतरण आय। समझ में आ गया होगा। और तीसरा जो नाम है दिया हुआ है आर्थिक लागत, इसका भी मैं मतलब मैंने बता दिया कि अवसर लागत का ये भी नाम होता है आर्थिक लागत। आर्थिक कहने का मतलब है ऐसी लागत जो कि धन से संबंधित हो, संपत्ति से संबंधित हो, ठीक है ना।
और चौथा नाम तो ये आपको याद रखना ही होगा, क्या बोल रहा है, वैकल्पिक लागत या फिर अल्टरनेटिव कॉस्ट। उम्मीद करते हैं ये चारों नाम आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है ना, अब गड़बड़ी नहीं होगी। प्रश्न संख्या उनचालीस पर ध्यान दीजिएगा, क्या बोल रहा है, यदि सीमांत अवसर लागत स्थिर है तो उत्पादन संभावना वक्र कैसा होगा। क्या बोला, सीमांत अवसर लागत अगर स्थिर है तो उत्पादन संभावना वक्र का आकार किस प्रकार का होगा। कुछ समय पहले मैंने अभी बताया आपको कि यदि अवसर लागत का जो है वृद्धि नियम लागू हुआ है तो उत्पादन संभावना वक्र का जो कर्व बनेगा कह सकते हैं, या फिर उत्पादन संभावना जो वक्र बनेगा वो कनकेव बनता है, अवतल बनता है, ठीक है। लेकिन यदि हम बात करें कि सीमांत अवसर लागत क्या है, स्थिर है, तो उत्पादन संभावना वक्र जो है वो एक सरल रेखा के समांतर हो जाती है, ठीक है। कैसा होता है, एक सीधी रेखा बन जाती है। कैसे दिखाते हैं आपको, ठीक है, explanation भी आप देख लीजिए क्या बोल रहा है कि यदि सीमांत अवसर लागत स्थिर रहती है तो उत्पादन संभावना वक्र एक सरल रेखा कहाँ से ऊपर से नीचे गिरते हुए होती है, ठीक है। देखिए ऊपर से नीचे गिरते हुए हो रही है, तो यहाँ पर आपको चित्र में स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब इस तरह के जो प्रश्न होते हैं इसको आप समझिए चीज़ों को। यदि सीमांत अवसर लागत जो है वो घटते हुए होती, यानी कि सीमांत अवसर लागत का जो है ह्रासमान नियम लागू हो जाता तो कैसे होता, तो वो जो है अवसर लागत बनता ही नहीं और हो जाता कैसा, वो उत्तल हो जाता। कैसा हो जाता, उत्तल हो जाता, कन्वेक्स हो जाता। जैसा कि आप आईसी कर्व देखते हैं या फिर कह सकते हैं कि इंडिफरेंस कर्व देखते हैं या फिर उदासीन वक्र देखते हैं। उदासीन वक्र के बारे में ज़्यादा टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, नेक्स्ट चैप्टर में ही हम लोग बात करेंगे, ठीक है ना। अब चलिए हम लोग प्रश्न संख्या चालीस पर जाते हैं। चालीसवें प्रश्न पर क्या बोल रहा है, ध्यान से देखिएगा प्रश्न को कि अर्थशास्त्र में किसके लिए उत्पादन किया जाए, ये जो प्रश्न है, है ना, कि किसके लिए, ये जो अर्थशास्त्र में प्रश्न उठ रहा है कि किसके लिए, ठीक है, समझिए बार बार क्या बोल रहे हैं हम, किसके लिए, ये जो प्रश्न उठ रहा है ये शब्द किससे जुड़ा हुआ है, ये जो प्रश्न है ये किससे जुड़ा हुआ है, तो किसके लिए उत्पादन करें, दैट मीन्स किस पर्सन के लिए उत्पादन करें, किस व्यक्ति के लिए उत्पादन करें, कहने का मतलब ये है। यानी कि यहाँ पर किसके लिए कहने का मतलब है आय और संपत्ति से संबंधित है, या आय और संपत्ति के वितरण से संबंधित है, ऐसा भी कह सकते हैं। यानी कि ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। ऐसा हम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि किसके लिए उत्पादन करें, यानी कि जिस व्यक्ति के पास ज़्यादा पैसे होंगे वो व्यक्ति ज़्यादा खरीदारी करेगा। इसका मतलब ये हुआ कि जिनके पास पैसे हैं उनकी नीड्स और रिक्वायरमेंट्स भी ज़्यादा होगी। इसका मतलब है ये कि जिसके पास आय ज़्यादा होगा वो उपभोग पर ज़्यादा खर्च करेगा, मांग पर ज़्यादा खर्च करेगा। तो मांग सृजन होने के लिए जो है उसके पास क्या है, इनकम है।
तो यहाँ पर हम कहेंगे कि जिस व्यक्ति के पास आय जो है वो ज़्यादा होगा वो ज़्यादा खरीदारी करेगा। तो ये जो अर्थशास्त्र में प्रश्न उठता है कि हम उत्पादन किसके लिए करें, तो भाई जिसको ज़रूरत होगी उसके लिए करोगे। ज़रूरत किसको होगी? जिसके पास आय होगा, जिसके पास संपत्ति होगी, जिसके पास साधन होंगे, वही ना खरीदारी करेगा। कि एक जो भिखारी होगा वो खरीदारी करेगा। समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर हम कहें कि चालीसवें प्रश्न का सही जवाब कौन सा होगा? Option B. आज की वीडियो में रखिए बस इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में फिर से नई नई जानकारी के साथ। तब तक इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए और बताइए अपने दोस्तों को कि यहाँ पर MCQ का जो सेट है वो पूरा एक्सप्लेनेशन दे करके किया जा रहा है। कोई भी प्रश्न हम नहीं छोड़ेंगे विद्यार्थियों, ध्यान दीजिएगा, कोई भी प्रश्न हम नहीं छोड़ेंगे, लेकिन इसके लिए आपको कंसिस्टेंसी के साथ और स्ट्रॉन्ग एकदम मेंटलिटी बना करके रखिए ताकि हम आपको सही से प्रिपरेशन करवा सकें। इस बार हमारा सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद है कि आपका एक भी अंक ना छूटे एग्जामिनेशन में, क्योंकि 40 नंबर एक बहुत बड़ा नंबर होता है, कह सकते हैं। अगर आपका MCQ में 40 में से 40 आ गया तो हम समझेंगे कि हमारी जो प्रयास थी वो बिल्कुल सफल हुई। अब जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ, विश्वास बनाए रखिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।